मेरे गर्भाशय को हटाने के बाद मैं पूरी तरह से पीड़ित हो गई। जैसे मैंने अपने जीवन जीने की आशा ही खो दी हो। दवा के इस्तेमाल से सब ठीक हो गया। ये दवा अच्छा काम करती है।
पुनर्जन हॉस्पिटल में आपका स्वागत है। यहाँ पर हमारे साथ पेशेंट हैं और वो यहाँ से दो बार दवाई ले चुकी हैं। हम उनकी कंडीशन के बारे में जानेंगे कि उनको कौन सा cancer है, उसका इलाज कैसे चल रहा है और इस अस्पताल के बारे में उनका क्या अनुभव रहा और डॉक्टर ने उनको कौन से इलाज के लिए कहा है। नमस्ते मैडम, आपका नाम क्या है?
बालमनी।
बालामणि।
बालामनी।
ओके, और आपकी उम्र?
लगभग चालीस साल।
अच्छा, चालीस साल।
हम्म।
डॉक्टर ने किस तरह का cancer बताया?
Cervical cancer. हम्म हम्म।
Cervical cancer. क्या आपको इसके बारे में कुछ पता है? आपको कैसा लगा जब पहली बार इस बारे में सुना?
मैं डर गई, मुझे बताया गया cancer से मौत हो जाती है।
उन्होंने कहा आप जिंदा नहीं रहेंगे।
हाँ, इसीलिए मैं यहाँ पे ट्रीटमेंट के लिए आई।
ओके, मौत की बात सुनकर भी आप काफ़ी खुश और आत्मविश्वासी दिख रही हैं।
हम्म, जी।
ऐसे ही रहना। तो cervical cancer के बारे में कैसे पता चला? इस अस्पताल में आने से पहले आपको क्या-क्या कठिनाइयाँ होती थी और क्या-क्या होता था?
जी, जी। हाँ, हम्म। पहली बार cancer को हटाने के बाद मुझे लगा कि अब मैं सुरक्षित हूँ।
हम्म।
डॉक्टरों ने कहा कि अब आपको अस्पताल आने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने cancer निकाल दिया।
हम्म।
तो इसके बाद जब भी मुझे और कोई तकलीफ होती तो मैं दवाइयाँ और बताए गए इंजेक्शन्स वगैरह लेती थी, पर तकलीफ फिर भी नहीं मिटी।
हम्म। ओके। हम्म।
मुझे दोबारा हॉस्पिटल जाना पड़ा जहाँ पे वापस से स्कैन और टेस्ट करवाए मैंने।
हम्म, ओके, ओके।
हाँ, फिर से।
ओके, तो जब आपको पता चला तो आपके दिमाग में क्या आया कि क्या करें?
मैं इतनी इतनी ज़्यादा निराश हो गई थी कि गर्भाशय हटाने के बाद भी cancer फिर से कैसे आ गया।
Okay, okay.
मेरा पूरा परिवार चिंतित है कि ये फिर से कैसे हो गया।
हम्म।
डॉक्टर ने भी इसे हटाते समय कोई परहेज का नहीं कहा, तो मैंने भी सोचा नहीं कि वापस मुझे जाना चाहिए।
हम्म। हम्म।
फिर मुझे दोबारा जाकर जांच करवानी पड़ी।
हम्म, ओके।
हम्म।
तो डॉक्टर ने आपको बताया कि ये फिर से भी हो सकता है?
उन्होंने ऐसा कुछ नहीं कहा पर यह ज़रूर कहा कि टेस्ट करवाती रहूं।
हम्म।
डॉक्टर ने ज़्यादा जोर नहीं दिया तो मैंने भी परीक्षण न कराने का निर्णय लिया फिर ऐसे ही।
ओके, ओके। तो ये आपकी तीसरी विज़िट है और आप पहले भी दो बार दवाइयाँ ले चुकी हैं, तो आपको क्या बदलाव देखने को मिले?
हाँ बिल्कुल, मेरी भूख में सुधार हुआ है और मेरा शरीर फिर से चुस्त दुरुस्त हो गया है।
हम्म, ओके। तो इन दवाइयों के इस्तेमाल से आपको महसूस हुआ कि आप अंदर से ठीक हो रही हैं?
हाँ। जी हाँ, पिछले उपचार की तुलना में पुनर्जन अस्पताल की दवाई मेरे स्वास्थ्य को बेहतर कर रही है।
हम्म। डॉक्टर ने आपको कितने समय की दवाइयाँ लिख कर दी हैं?
उन्होंने मुझे लगभग छह महीने का सुझाव दिया है।
छः महीने। क्या उन्होंने आपको छः महीनों के बाद किसी इलाज के लिए भी कहा है?
उसके बाद फिर से स्कैनिंग के लिए बोला है। हाँ, स्कैनिंग परिणामों के आधार पर।
स्कैनिंग के लिए? वो स्कैनिंग के रिजल्ट को देखकर डिसाइड करेंगे?
हाँ, जी।
ओके, ठीक है मैडम, फिलहाल आप बहुत अच्छा महसूस कर रही हैं।
हम्म।
ये आपकी तीसरी विज़िट है ना?
हाँ, जी।
बाकी की दवाइयाँ भी लीजिए।
हम्म।
मैं और ये हॉस्पिटल आशा करते हैं कि आप बहुत जल्दी स्वस्थ हो जाएं और खुशहाल जीवन जिएं।
हम्म। हाँ। हम्म।
हम आपसे दोबारा मिलेंगे जब आप दवाइयों का इस्तेमाल करके ठीक हो जाएंगी।
हाँ, धन्यवाद।
Thank you.